हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्रोग्राम ज्योतिष ज्ञान में और मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। आज हम एक ऐसे विषय को लेकर बात करने वाले हैं जो आप ही लोगों का सवाल है और जितने लोग हमारे साथ जुड़ते हैं अधिकतर हमसे यही सवाल करते हैं। बात आज होगी सरकारी नौकरी को लेकर। वो कौन से ऐसे योग हैं आपकी जन्मपत्रिका में, आपकी हथेली में जो आपको सरकारी नौकरी दिलवाते हैं, आपकी मेहनत का रंग आपको दिलवाते हैं। ये सारी जानकारी आज हम आपको देंगे इस बेहद खास कार्यक्रम के माध्यम से। तो आइए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और स्वागत करते हैं the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji का। नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर, सरकारी नौकरी को लेकर आपसे बात करना चाहेंगे। सरकारी नौकरी लगने के योग कौन से होते हैं हमारी जन्मपत्रिका में, ये बताएं।
जी, आइए दर्शकों बात करते हैं आज हम सरकारी जॉब के बारे में। बहुत लंबे समय से आप लोगों के अनेकों सवाल, अनेकों क्वेश्चन हमें सुनने को मिल रहे थे और ख़ास तौर से आ, मेल्स पर, आपके यूट्यूब पर जहां आप कमेंट्स देते हैं तो बहुत ज़्यादा ऐसे कमेंट्स हमें मिल रहे थे कि सर सरकारी जॉब के आप उपाय बताएं, सरकारी जॉब के उपाय बताएं। तो देखो, मैं सरकारी जॉब के तो आज उपाय आपको बताऊंगा ही बताऊंगा कि ऐसे कौन से उपाय किए जाएं जिससे आपको अच्छी सरकारी जॉब मिले। लेकिन नसीब की भी तो बात होती है भाई, किसके भाग्य में सरकारी जॉब है, किसके भाग्य में सरकारी जॉब नहीं है। तो कुछ बातें ऐसी भी आपसे कर ली जाएं। आइए, सबसे पहले एक चीज़ जो परमात्मा ने सबको दी है वो है हाथ। मैं आपकी हथेली के माध्यम से आपको कुछ समझाना चाहता हूँ। सरकारी जॉब का एक बहुत अच्छा योग आपकी हथेली में भी होता है। क्या होता है? जिस प्राणी की हथेली की सूर्य रेखा आपकी रिंग फिंगर के नीचे एक लंबी सी ध्यान से देखेंगे रेखा होती है, लेकिन ये रेखा आपकी दोनों हथेलियों में निर्दोष रेखा होनी चाहिए, कहीं से कोई इस रेखा में आड़ा तिरछा कट ना लगा हो, ये रेखा बिल्कुल स्पष्ट हो। आपकी हथेली के मध्य जो त्रिकोणात्मक स्थिति बनती है, ये त्रिकोणात्मक स्थिति बहुत ज़्यादा हमें सही नज़र नहीं आनी चाहिए, अर्थात ये त्रिकोण बना हुआ नहीं होना चाहिए। हाँ, कई बार त्रिकोण भी आपको सरकारी जॉब दिला देता है, लेकिन सरकारी जॉब त्रिकोण जब दिलाता है जब आपकी हथेली की जो शनि रेखा होती है या शनि माउंट होते हैं वो आपके अच्छे होते हैं। तो कहने का मतलब दर्शकों, अगर आपकी हथेली के सूर्य बहुत अच्छे हैं, दोनों ही हथेलियों में आपकी सनलाइन बहुत अच्छी है, आपकी हथेली के त्रिकोण का योग नहीं है, तो ऐसी अवस्था में भी प्राणी को, व्यक्ति को सरकारी जॉब मिलती मिलती है। दूसरी बात, जिन व्यक्तियों की हथेली बहुत ज़्यादा ना सख्त हो, ना बहुत ज़्यादा मांसल अवस्था में हो, और उन लोगों की हथेली की जो फेट लाइन जिसको हम कहते हैं वो थोड़ी हमें देखने में उसकी डिग्री अच्छी नज़र आती हो। हाथ की उंगलियां थोड़े लंबेपन पे हों तो भी हमने देखा अच्छी सरकारी जॉब में व्यक्ति जाता ही जाता। जिस प्राणी की उंगलियां अच्छी लंबी होती हैं, एक होती है लंबी, एक थोड़ा अच्छी लंबी, थोड़ा सामान्य से थोड़ा सा ज़्यादा लंबी, ऐसी अवस्था अगर किसी प्राणी के हाथ में होती है, उंगलियां काफ़ी अच्छी लंबी होती है और हथेली भी काफ़ी अच्छी चौड़ी होती है, दोनों हाथों की बात कर रहा हूँ, और हथेली का रंग जो होता है वो अच्छा स्निग्ध होता है ना, त्वचा अच्छी होती है, हथेली का रंग लालिमा लिए हुए होता है या हल्के से पीले और लालिमा युक्त हथेली होती है, लेकिन लंबी उंगलियां, लंबी हथेली, लंबी सूर्य रेखा अगर ऐसी होती है तो आला दर्जे के अफसरान ऐसे प्राणी बनते हैं, यानी कि एक बहुत गजटेड अफसर आप बन जाते हैं, एक बड़ी श्रेणी के अफसर आप बनते ही बनते हैं अगर ये किसी व्यक्ति की हथेली में ऐसा योग होता है। खैर, <clears throat> ऐसे तमाम योग आपकी ही हथेली में बसते हैं, लेकिन मैं बहुत सारे ऐसे योगों का आज यहाँ जिक्र नहीं करूँगा। क्यों? कई बार आपको वहम हो जाता है कि शर्मा जी ने जो बताया वो मेरे हाथ में तो है नहीं, तो मुझे जॉब नहीं मिलेगी, और कई बार जो मैं नहीं बता पा रहा हूँ वो भी आपकी हथेली में होता है और आपकी सरकारी जॉब भी लग जाती है। ऐसा नहीं है कि लंबी ही उंगलियां हो, लंबे ही हाथ हो तभी सरकारी जॉब लगती है, और भी ऐसे बहुत सारे योग आपकी हथेली में छिपे होते हैं जो आपकी सरकारी जॉब के कारक होते हैं। ठीक, अब दूसरी बात, आपकी ही हथेली में आपकी पत्रिका के भी योग होते हैं कि इंसान की जन्म पत्रिका में ऐसे कौन से योग विद्यमान हो कि जिसकी वजह से उसकी सरकारी जॉब बहुत अच्छी लगती है। ये भी मैं आपको बता देता हूँ। जिस प्राणी की जन्म पत्रिका में सूर्य उज्जवल हो, बुध अच्छी अवस्था में हो और उस प्राणी का केंद्र, केंद्र किसको कहते हैं? प्रथम भाव, चतुर्थ भाव, सप्तम भाव और दसम भाव। आपका केंद्र बलवान है, आपकी हथेली के ग्रह बलवान हैं और ऊपर से आपका लगन बलवान हो गया तो केंद्र भी बलवान होंगे, यानी कि केंद्र बलवान है आपका, लगन के साथ ही केंद्र बलवान होता है। ऊपर से आपकी जन्म पत्रिका के केंद्र में कहीं भी बृहस्पति विराजमान हो और मंगल विराजमान हो, तो ऐसी अवस्था में भी मैंने देखा है कि ऐसे बच्चों को, ऐसे जातकों को बहुत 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 अच्छी जॉब मिलती है। आप ये बात ध्यान रखें। लेकिन आपका भाग्य और आपका कर्म भी कोई बहुत बड़ी चीज़ है, वो भी आपको अच्छी जॉब दिलाने में मदद करता है।
आपकी अपनी मेहनत, कई बार देखो मेहनत सरकारी जॉब के लिए सब करते हैं, कोई ज़्यादा करता है, कोई कम करता है, लेकिन अपने अपने हिसाब से सब अच्छी मेहनत करते हैं। कई बार तो माता पिता अपनी औकात से ज़्यादा हमें अच्छा पढ़ाते हैं कि भाई इतनी हैसियत नहीं होती, लेकिन फिर भी वो हमारे ऊपर अच्छा पैसा खर्च करते हैं, फिर भी हम कामयाब नहीं हो पाते। हम चाहते हैं हम कामयाब हो जाएं, लेकिन हम नहीं हो पाते। तो वहाँ कहीं ना कहीं हमें लगता है कि हमारा लक कमज़ोर है, हमारा भाग्य कमज़ोर है, हमें क्या करना चाहिए। तो आज मैं कुछ ऐसे सूत्र भी बताऊंगा, माता पिता उन सूत्रों का भी थोड़ा ख्याल रखें। देखो, अगर बात ज्योतिष की आ गई, अगर बात डेस्टिनी की आ गई, बात भाग्य की आ गई, तो जैसे एक पौधे को बचपन से ही रोपा जाता है और बड़ा किया जाता है, ऐसे ही हम कुछ चीज़ें अगर बचपन से ध्यान दें तो वो अच्छी रहती हैं। आपके संग ऐसा नहीं हुआ, लेकिन आप अपनी आने वाली संतान के संग इन बातों का ध्यान रख सकते हैं। वो कौन सी बातें हैं, क्या हैं, आपको मैं बताऊंगा। जी
मेरी मेरे दो बच्चे हैं, दोनों का एग्ज़ाम चल रहा था। आपने जो एक मंत्र बताया उनको मैंने बता दिया, जो बेटा तुम नहा करके सुबह सुबह उसके बाद ये मंत्र ग्यारह बार ज़रूर पढ़ लेना, टेस्ट देने जाना। जब उसका पेपर मिला तो उसको बिल्कुल दिमाग में आया नहीं, जो एक भी क्वेश्चन मुझे आता है, लेकिन जब वो लिखने बैठा तो पूरी लिख डाला और इतने अच्छे मार्क्स से नाइन्टी नाइन्टी सेवन पॉइंट से परसेंटेज से पास किया है।
सर, सरकारी नौकरी के लिए मैं उपाय जानना चाहूंगी। जो लोग सरकारी नौकरी चाहते हैं, क्या उपाय वो अपना सकते हैं?
जी आइए दर्शकों बात करते हैं, आपको फटाफट सरकारी जॉब मिले, बहुत अच्छी सी आपको सरकारी जॉब मिले, हमारा भी मन खुश हो जब आपके इस प्रकार के कमेंट्स आते हैं कि सर हमारा कार्य पूर्ण हो गया है, है ना। देखो, हम चाहे टेलीविज़न के माध्यम से आपसे बात करें, चाहे हम यूट्यूब के माध्यम से आप बात करें, हमारा ध्येय यही होता है कि आपके कार्य सिद्ध हो जाएं, है ना। अब सबसे पहले तो उपाय के साथ एक उपाय ये भी मैं बताना चाहूँगा, जिनके बच्चे सरकारी जॉब की तैयारी कर रहे हों या जिनके बहुत छोटे-छोटे बच्चे हों, वो अभी से अगर चाहते हैं कि आपके बच्चों को अच्छी जॉब मिले तो उसके लिए कुछ चीज़ें आपको ध्यान भी रखना होगा। जैसे कि हम बहुत छोटी उम्र में बच्चों को दाखिला दिला देते हैं, बहुत छोटी उम्र में। आजकल तो हमने देखा है कि तीन साल का बच्चा होता नहीं, हालांकि गवर्नमेंट भी कहती है भाई चार साल से पहले मत भेजिए, तीन साल का बच्चा होता नहीं, उसको हम बर्डन में लाद देते हैं। तो ऐसा ना किया जाए। कायदे की तो बात यही है कि हमारे ज़माने की अगर हम बात करें तो कम से कम पाँच साल का बच्चा स्कूल जाता था। चलो पाँच नहीं सही तो कम से कम चार साढ़े चार से साल से कम बच्चे को स्कूल ना भेजा जाए, इस बात का आप ध्यान रखें। जब हम बच्चे का दाखिला कराते हैं, उसका हम एडमिशन कराते हैं, उसके लिए बहुत अच्छे दो तीन दिन होते हैं, उन दिनों को भी मैं आपसे बता देता हूँ वो कौन-कौन से बहुत अच्छे दिन होते हैं। आप लोग कॉपी पेन पे अपना लिख सकते हैं, उस चीज़ को आप ध्यान रखें।
सोमवार बहुत अच्छा दिन होता है। सोमवार के साथ साथ बुधवार बहुत अच्छा दिन होता है, उसके साथ साथ आपका शुक्रवार। ये तीन दिन किसी भी बच्चे के एडमिशन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। इसमें हम दाखिला कराएं तो बहुत अच्छा रिजल्ट बच्चे की पढ़ाई में आगे आता है। दूसरी चीज़ का एक ध्यान और रखें आप, मंगलवार और शनिवार हमें बच्चे की पढ़ाई की शुरुआत नहीं करनी है। इन दोनों वारों से हमें बचना है, मंगलवार से भी और शनिवार से भी। देखो, बचपन से कोई इंतजाम किया जाता तो लास्ट तक आते आते उसका परिणाम अच्छा होता है। ये चीज़ आपको दिमाग में आ गया, इस बात का आप ध्यान रखें। भद्रा तिथि में हम बच्चे का कतई भी एडमिशन ना कराएं। रिक्ता तिथि में हम बच्चे का कतई भी एडमिशन ना कराएं। रिक्ता तिथि जैसे कौन सी होती है आपको पता ही होगा, चौथी, चौथ यानी कि नौमी और चतुर्दशी, ये तीनों की तीनों जो तिथि होती है रिक्ता तिथि होती है, इसमें भी हम एडमिशन से बचें। कुछ ऐसे नक्षत्र होते हैं और कुछ ऐसे दिन भी होते हैं कि जिसमें बहुत अच्छी विद्या आपको हासिल हो सकती है। जैसे अगर किसी बच्चे ने इंजीनियरिंग में दाखिला लेना है तो उसके लिए बुधवार बहुत श्रेष्ठ रहता है। बुधवार के दिन और बुधवार के साथ साथ अगर कोई और दिन नहीं मिल रहा है तो आप शुक्रवार ले सकते हैं। बुधवार और शुक्रवार इंजीनियरिंग के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। आप उससे अपना आगे का साल शुरू कर सकते हैं, जो भी आप करना चाह रहे हैं। अब कुछ नक्षत्र ऐसे होते हैं दर्शकों, जिन नक्षत्रों में हम आवेदन फॉर्म भरें या हम जॉब के लिए इंटरव्यू के लिए जाएं या हम बच्चे को उस समय दाखिला दिलाएं किसी भी ऐसी शिक्षा के लिए, पढ़ाई के लिए, कोचिंग के लिए, तो बहुत अच्छा रहता है। वो नक्षत्र भी आप लोग नोट कर लीजिएगा, मैं आपको बता रहा हूँ। नक्षत्रों में आप नोट करें हस्त नक्षत्र, चित्रा नक्षत्र, स्वाति, स्वर्ण, तीनों पूर्वा नक्षत्र, मृगशिरा, आद्रा, पुनर्वसु, पुष्य, आश्लेषा, मूल और रेवती नक्षत्र शुभ माने जाते हैं जिस समय हम किसी भी रूप में बच्चे का दाखिला कराते हैं, एडमिशन कराते हैं। तो ये तो हुई वो वाली बात कि हम छुटपन से ही ध्यान रखें। अब वो लोग भी जो देखो समय खर्च कर रहे हैं, हमें सुन रहे हैं, देख रहे हैं कि हम सरकारी जॉब के लिए क्या अच्छे उपाय करें, अब वो नोट किए जाए। आइए आप नोट कीजिए कीजिएगा। एक है यहाँ मंत्र बताते हैं आपको, उस मंत्र को आप नोट करें। ओम हिरिम हम सह। दोबारा सुने, ओम हिरिम हम सह। इस मंत्र को हल्दी की माला से प्रतिदिन पांच माला, छोटा सा तो मंत्र ही है, प्रतिदिन पांच माला इस मंत्र की लगातार की जाए सूर्य उदय के साथ। कम से कम दो महीने लगातार आप करें और उसके बाद सूर्य को जल दे दें।
जब आपने ये तीन या पांच माला कर ली, उसके बाद आप आदित्य हृदय स्तोत्र का तुरंत पाठ करें। आदित्य हृदय स्तोत्र के बाद सूर्य अष्टक पढ़ें। तीन चीजें हो गई आपके लिए, तीन माला या पांच माला इस मंत्र की, सूर्य मंत्र की, ओम ह्रीम हमसे, आदित्य हृदय स्तोत्र, सूर्याष्टक। ये तीन चीज आपको कम से कम दो ढाई तीन महीना लगातार करना है, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। इसी के साथ साथ आपको अपना बृहस्पति बहुत मजबूत बनाना है, उसके लिए आपको गुरु का मंत्र भी पढ़ना होगा। मंत्र आप नोट करें, ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः। दोबारा सुने, ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः। इस मंत्र की भी अगर हो सके पाँच मिनट, दस मिनट या एक माला आप प्रतिदिन करें, इससे आपको विष्णु भगवान की कृपा मिलेगी और आपको अच्छी जॉब मिलेगी। प्रत्येक बृहस्पतिवार के दिन मस्तक के ऊपर पीला तिलक लगाएं और यहाँ दर्शकों जुपिटर माउंट होता है बच्चों, तो यहाँ जुपिटर माउंट के ऊपर भी आप हल्दी का तिलक लगाइएगा। यहाँ लगा सकते हैं, दोनों हाथों में लगा सकते हैं। ये योग भी सरकारी जॉब के लिए अति उत्तम फल देने वाला माना जाता है। एक लास्ट उपाय और सुन लीजिएगा। सोलह बृहस्पतिवार 500 ग्राम भुना हुआ चना ले लें और उसमें 500 ग्राम गुड़ की डलियां छोटी-छोटी करके डाल दें और कम से कम 100 ग्राम उसमें किशमिश मिला लें। ये 16 बृहस्पतिवार मनी मन ओम श्री गुरुवे नमः बोलते हुए आप कहीं भी इसको बांटें। इससे भी सरकारी योग के आयाम बनते ही बनते हैं। लास्ट उपाय, त्रिधातु का एक छल्ला बनवा लें और वो त्रिधातु में क्या-क्या होता है, आप सोना रहने दीजिएगा, महंगा पड़ेगा, अभी तो जॉब नहीं लगी है, जॉब लग जाएगी तो सोना भी पहन लेंगे। तो आप क्या करें, तांबा, पीतल और चांदी तीनों का रेशो समान अनुपात में लेकर के आप रविवार की प्रातःकाल आप उस छल्ले को अपनी रिंग फिंगर में धारण करें। दूध से धो लें, कच्चा दूध मिला करके थोड़ा धो लें, मस्तक से लगा करके सूर्य का स्मरण करके आप अपनी इसमें रिंग फिंगर में सीधे हाथ की पहने। लड़कियां कन्याएं बाएं हाथ में पहने और जो लड़के होते हैं वो अपने दाहिने हाथ में पहने, कन्याएं बाएं हाथ में पहने। ऐसा आप करें, बस इन उपायों को आप करिएगा, मुझे पूर्ण विश्वास है बच्चा आपको goverment जॉब जरूर लगेगी। और जो लोग जॉब में ऑलरेडी हैं उनको प्रमोशन के लिए भी अच्छा इन उपायों से सहयोग मिलेगा। कहने का मतलब कि सरकारी जॉब वाले बच्चों को अपने बृहस्पति को डेवलप करना है, अपने सूर्य को डेवलप करना है। बस बेटा आप इतना करिएगा, मुझे पूर्ण विश्वास है इससे आपको अच्छी जॉब मिलेगी। जितनी मुझसे हो सकती है आपकी हेल्प मैं करने का प्रयास करूंगा। जी
अब समय इशारा कर रहा है कि कार्यक्रम को यहाँ पर विराम देना होगा। आपने अपना कीमती समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद उसके लिए आपका।
नमस्कार।
तो सरकारी नौकरी के लिए क्या उपाय आप अपना सकते हैं, वो कौन से ऐसे योग हैं जो आपको सरकारी नौकरी की प्राप्ति कराते हैं, ये आज आपने जाना। रही बात शर्मा जी का मार्गदर्शन प्राप्त करने की, तो उसके लिए नंबर्स आपके सामने हैं। नंबर्स पर आप सुबह 10 से शाम 6 बजे के बीच में कांटेक्ट कर सकते हैं। मुलाकात करना चाहते हैं तो पर्सनल अपॉइंटमेंट ले लें, या फिर आप दूर दराज रहते हैं, मुलाकात नहीं कर पा रहे किसी रीजन से, तो ऐसे में आप कॉल अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। चले कि दीजिए इजाजत, पर यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।